पास्ट इंडिफिनिट टेंस का निगेटिव सेंटेंस पहचान है पहले, जिस हिंदी वाक्य के बीच में नहीं रहे, जिस हिंदी वाक्य के बीच में नहीं रहे तथा क्रिया के अंत में या, ये, ये, या था, ये थी, ये थे आदि रहे तो बनाने का नियम। पहले क्या लगेगा? Subject plus did plus not plus V one plus object. ठीक है, पहले क्या लगेगा? सब्जेक्ट, फिर लगेगा did plus not plus V one plus object. या शॉर्टकट पहचान है, आकार रहे, दीर्घिका रहे या एकार रहे, दीर्घई रहे तो उसमें क्या लगेगा? वह है पास्ट इंडिफिनिट टेंस का निगेटिव सेंटेंस, जिसमें नहीं रहे और अंत में, क्रिया का अंत में या, ये, ये, या था, ये थी, ये थे आदि रहे तो बनाने का नियम है। पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर डिड लिखेंगे, फिर नॉट लिखेंगे, फिर V one plus object. V one हुआ वर्ब का पहला रूप। तीन रूप होता है, V one, V two, V three मुख्य रूप से। तो पहले आकार या दीर्घिका या एका या दीर्घई रहे तो ऐसा होता है। एग्जाम्पल्स, मैं स्कूल नहीं गया, I did not go to school. मैं स्कूल नहीं गया, I did not go to school. दूसरा है, तुमने किताब नहीं पढ़ी, तुमने किताब नहीं पढ़ी, तुमने का इंग्लिश यू, अब डिड नॉट लगेगा, नहीं का इंग्लिश हो गया डिड नॉट, सिर्फ नॉट नहीं लगेगा, did not plus did not, पढ़ना हो गया रीड, किताब का दे दीजिए बुक, ऑब्जेक्ट जो होता है लास्ट में आता है, यानी शुरू दिए, नहीं का डिड नॉट दिए, पढ़ना दिए रीड, इसके बाद किताब का पीछे दिए ए बुक। ठीक है, तीसरा है, उसने पत्र नहीं लिखा, उसने पत्र नहीं लिखा, तो हो गया उसने का हो गया ही, नहीं के लिए यहाँ डिड नॉट लगाएंगे, लिखना हो गया राइट ए लेटर। अब आगे देखिए चार में, सीता गीत नहीं गाई, सीता नहीं के लिए यहाँ ये देखिए दीर्घिका है, ये है, तो भी टू रूप नहीं देना है बल्कि भी वन रूप लगेगा। Sita did not sing a song, Sita did not sing a song. इस प्रकार से यह वर्ब का कौन सा रूप है, भी वन का रूप का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे इंग्लिश में यह आपको क्लास, सभी क्लास के लिए यह है, इंग्लिश सभी क्लास में काम देता है ये। तो पहले हुआ पहचान, फिर हुआ किसी भी ट्रांसलेशन को सीखने के लिए पहले क्या लिखते हैं, पहचान, फिर नियम, फिर एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल्स से क्लियर हो जाता है कैसे बनता है। तो फिर से एक बार मैं रिपीट करता हूँ, पहचान, जिस हिंदी वाक्य के क्रिया के बीच में नहीं रहे तथा क्रिया के अंत में या, ये, ये, या था, ये थी, ये थे आदि रहे तो बनाने का नियम। पहले लगेगा सब्जेक्ट, फिर लगेगा did plus not plus V one plus object. या आकार दीर्घी का एक दीर्घ ही रहे शॉर्ट में तो उसमें पास्ट इंडिफिनिट टेंस होता है, और नहीं है तो हो जाएगा पास्ट इंडिफिनिट टेंस का निगेटिव। एग्जाम्पल्स देखिए, मैं स्कूल नहीं गया, I did not go to school. तुमने किताब नहीं पढ़ी, you did not read a book. तुमने किताब नहीं पढ़ी, you did not read a book. उसने पत्र नहीं लिखा, he did not write a letter. Sita गीत नहीं गाई, Sita did not sing a song. इस प्रकार से आप इसको पास्ट इंडिफिनिट टेंस के नियम पर पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं और इसको अभ्यास कर सकते हैं। You you may write, इसको आप लिख सकते हैं, ठीक है। मेमोराइज कीजिए और समझने का कोशिश कीजिए नियम को। और स्टूडेंट से ये है कि आप ज़रूर वीडियो को लाइक करें और आपका लाइक से और अच्छा अच्छा वीडियो बनाने का मौका मिलता है। वीडियो को ज़रूर लाइक करें, हर वीडियो को लाइक करने का कोशिश करें। ये ये YouTube channel AJ Pankaj math guru आपके लिए है, इसमें आप मैथ, साइंस, इंग्लिश की क्लास देखेंगे। Okay, thank you very much. जय हिंद, वंदे मातरम स्टूडेंट्स, जय हिंद। जैसे है मैं स्कूल, एक चीज़ और, मैं स्कूल गया तो ये हो जाएगा I went to school. जैसे तुम, तुमने सेब खाया, है ना, ये हो गया, इसमें we to का प्रयोग होगा, निगेटिव नहीं है तो you did, नहीं सॉरी, यू, यू खाना का इट होता है, इट का we to लगेगा ate, you ate an apple, apple तुमने सेब खाया, यू एट एन एप्पल। ये हो गया past indefinite, past indefinite tense हो गया, ठीक है। इसका एग्जाम्पल्स हुआ, इसमें we to का प्रयोग होता है, we to verb का दूसरा रूप लगता है, ठीक है, वर्ब का दूसरा रूप लगता है। तुमने सेब खाया, ऐसा होता है।
आप इसके आधार पर और भी बना सकते हैं। जैसे जैसे देखिए, आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं एस डब्ल्यू के रूप में। जैसे मैं पटना गया, तुमने कहानी पढ़ी, तुमने तुमने कहानी पढ़ी। हाँ, राम घर गया, उसने उसने पानी पी पिया। We to लगेगा इसमें, इस सब में we to लगेगा। निगेटिव आने पर we one देंगे, निगेटिव नहीं है तो we to का प्रयोग करेंगे इस तरह के वाक्य में।